Hello everyone, सबसे पहले मैं आप लोगों को sorry बोलना चाहता हूँ कि मैंने बहुत महीनों से कोई भी gold ये silver की video नहीं बनाई but don't worry मैं आप लोगों को भूला नहीं हूँ मैं आप लोगों को queries और comments सब पढ़ता था and जब मुझे time मिलता था मैं उनको reply भी करता था एक query मुझे बार बार आती थी वो है कि मैं अपना gold silver को protect कैसे करता हूं और मैं उसको store कैसे करता हूं तो मैंने सुचा इस सचे मैं बार बार इस चीज़ पर reply करूं एक video बना देता हूं और आपको present करता हूं तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि gold and silver bars को protect कैसे करें स्क्राचिस से और उनको store करने के कौंसे options हैं हमारे पास अब आप सामने देख रहे होंगे ये yellow color का box इस box के पीछे बड़ी story है ये box मैंने कहीं से खरीदा नहीं है ये box में आया था एक शादी का card जी हाँ, इतना fancy box शादी के card के लिए है बहुत impress हुआ था हमें तो मैंने सुचा कि इस box को मैं कैसे utilize करूँ फिर मेरे को idea आया कि मेरे gold और silver जो bars हैं वो इसमें अच्छे से आ सकते हैं एंड उस दिन से मैं इसको अपने storage option की तरह use कर रहा हूँ अब मैं आपको दिखाऊंगा कि इसके अंदर मैंने अपने gold silver bars को कैसे arrange कर करके रखा है तो लेट सी इस box के अंदर सबसे पहले है ये plastic box इस पे लिखा है बैंगलो रिफाइंडरी जो मैंने ट्रेशर सुक से बार्ज लिए थे वह इसमें आये थे काफी हैंडी आ जाते हैं बॉक्स नेक्स बॉक्स में हैं गोल बार्ज और प्लैटनिम बार नेक्स बॉक्स में नेक्स बॉक्स में शली बार्स और कॉन इसमें नेक्स्ट है 100 रुपीज का और 50 रुपीज का सिल्वर नॉट इसके बारे में आगे वीडियो में बताऊंगा, so stay tuned यह 50 ग्राम के सिल्वर बार्स, MMTC है और यह सारे हैं 100 ग्राम सिल्वर बार्स, सेम रस बील और यह खाली बॉक्स यह हैं BRPL के 250 ग्राम और 500 ग्राम बार्स और लास्ट आइटम में इसमें जो लोकल जूलियो से 500 ग्राम का बार्ड दिया था सिल्वर का तो आप देख सकते हैं इसमें कितना सारा समान आ जाता है अब मैं सब कुछ अरेंज करके आता हूं फाइनली सारा इसके इंदर है जिंदल बुलियन के कॉइंस इनकी कॉइंस एक कार्डबूर्ड के बॉक्स पे टेप होकर आये थे तो में पास प्रोटेक्ट करने का जाता ऑप्शन नहीं है या मैं इसको शाटन या वेल्वेट क्लोथ में रख सकता हूं या मैं इस प्लास्टिक पाउच में भी रख सकता हूं मामूली इसमें स्क्राच इस लगेंगे लेकिन ज्यादा इसमें नुकसान नहीं है कि सेगेंड ऑप्शन है कि आपको कि सर्टी कार्ड वाला बार मिल रहा है मतलब आपको अपना सिल्वर या गोल्ड सर्टी कार्ड में मिल रहा है इसमें मौईस्ट्र वगेरा के साथ कॉंटेक्ट होने में बहुत मुश्किल है वेर होगा भी तो ज्यादा डैमेज वो करता नहीं है अब यह शायद एक साल पुराना बार है और अगर आप देखेंगे तो बिल्कूल साफ है इसक्राच जो है यह भार के कवरिंग पर सिल्वर पर नहीं है एक एक पैकिंग ऐसे भी आती है प्लासिक फिल्म में यह अगर फट जाती है तो फिर थोड़ा कॉंटाक्ट हो जाता है एर के साथ जैसे यहां आप देख रहे होंगे यह कॉंटाक्ट है एर के साथ अभी यहां पर थोड़ा तानिश हो गया लेकिन वो ज्यादा मैटर नहीं करता एक ऑप्शन है कैप्सूल्स कैप्सूल भी बहुत अच्छे माने जाते हैं प्रोटेक्शन के लिए बट मैंने काफी स्क्राचिज लगा दिये इसमें अगर आपके पास सिमिलर कोई कॉइन है और आपको कैप्सूल में डिलवाना है तो आप अपने जूलर से पूछ सकते हैं उनके पास एक्स्ट्रा कैप्स होती है अब जैसे मैंने यह सी एर के कॉंटेक्ट में छोड़ दिया तो उसमें कोई बहुत प्रॉब्रम नहीं होगी वो इंस्टेंटली टानिश नहीं हो जाएगा जिस तरह मैंने सिल्वर का दिखाया गोल्ड में भी ऐसी है यह सर्टी कार्ड में आता है तो यह पूरा पैक्ट है सील्ड है तो एक एसा कोई कॉंटेक्ट नहीं है अपने गोल्ड और सिल्वर को प्रोटेक्ट करना बहुत इ जाता है जो कि दोनों हमें नहीं चाहिए यह अगर आपने सिल्वर बार्ज या कॉइन्स या गोल्ड बार्ज या कॉइन्स लिये हैं और वह ऐसी पैकिंग में नहीं आये तो उसमें चिंदा करने की ज़रूरत नहीं है आप वेलवेट या सैटिन का क्लोथ में उनको रख सक गोल्ड और सिल्वर की बार्ज और कोइन्स को मैं स्टोर करता हूं और प्रोटेक्ट करता हूं अब मैं आपको बताता हूं कि और कौन से ऑप्शिंस हैं जिनसे अपने सिल्वर और गोल्ड को स्टोर कर सकते हैं पहला ऑप्शिन है घर में सेफ खरीदना लॉकर टाइप जै से सिक्यूरिटी जादा बढ़ेगी अगर आप अपने गोल और सिल्वर को किसी सेफ में नहीं रखना चाहते लेकिन आप घर में स्टोर करना चाहते हैं तो किसी ऐसे लोकेशन में रखें जहां सिर्फ आपके पर्सनल एक दो लोगों को पता हो और किसी को ना पता हो यह चीज साथ बहुत बैंक्स होते हैं जिनकी टर्मजन करडिशन बहुत अलग अलग हैं जैसे एक बैंक कह सकता है आपको हमारे यहां अकाउंट खोलने के लिए एक पचास हजार की एफडी करनी पड़ीगी तो बेसिकली क्या आपको लगता है कि आप लॉकर अवेल करवाने के से रहा हूं पंजाब और सिंद्ध बैंक का इस टेबल में देख सकते हैं दो फैक्टर्स हैं साइज ऑफ लॉकर और कैटेगरी ऑफ ब्रांचेस साइज ऑफ लॉकर में स्मॉल मीडियम लाज और वरी लार्ज दिया गया है डिपेंड करता है कि आप डॉक्यूमेंट सखना सब्सक्राइब या गोल या सिल्वर बाज रखना चाहते हैं केटेग्री ऑफ ब्रांचेस मतलब रूरल यानि कि गाउं जहां दस हजार से कम लोग रहते हैं अर्बन जहां दस लाग से कम लोग रहते हैं और मेट्रोपॉलिटन सिटी जहां 10 लाग के ऊपर पॉपिलीशन है जैसे डेली, मुंबई, बेंगलोर तो अगर मैं एक्जामपल लेता हूं मानलो मैं अगर मैं किसी मेट्रो सिटी में रहता हूं मानलो बेंगलोर में रहता हूं और मेरा पंजाबिन सिंध में अकाउंट है मैंने लार्ज लोकर ले लिया तो मुझे हर साल 6,000 रुपे देने पड़ेंगे बैंक को लॉकर रखने के लिए अब आपको लग रहा होगा गुल्ड शिल्वर जो आपने इन्वेस्ट करा है जिसमें उसको सेफ रखने के लिए आपको और पैसे इनवेस्ट करने पड़ेंगे जी हां ये ही है टूट एक पल के लिए इंसान ये भी सोच सकत है कि चलो मेरा लाखो का समान बैंक सिक्यूर रखेगा तो छेजार रुपे पर यह कुछ नहीं है लेकिन एक शॉपिंग पॉइंट बताता हूं जो भी आप समान अपने लॉकर में डालेंगे वह इंशॉर्ड नहीं होता है जी हां कोई इंशॉर्णस नहीं है उस पर जब कुछ भी या इवन खाली छोड़ रहे हो वो भी उनको फरक नहीं पड़ेगा उस चीज के लिए उनको सिर्व अपने साल की फीस चाहिए यह इंशॉर्णस ना मिलने का यह नुकसान है अगर बैंक बैंकरप्ट हो गया जी हां बैंक बैंकरप्ट हो गया तो वो हमारा साथ गेम्स खेल सकता है अपना लॉस कवर करने के लिए हमारा सिल्वर गोल्ड या कैश कुछ भी उसमें से गायब कर सकता है और हम क्लेम भी नहीं ले सकते हैं क्योंकि हमने कहीं कंटेंस मेंशन नहीं किये बैंक अपने हाथ खड़े कर देगा और हमारा लॉस वहीं पर हो जाए कि मेरा चेन खोगी या मेरा बार खोगया उसका तो को इंशॉरंस है यहां पर फिर आपका लॉस तो अगर इंशॉरंस है यह नहीं इस चीज का क्या फाइदा बैंक में रखने का खेर यह आपके उपर मैं छोड़ता हूं सोचने के लिए कि आप क्या प्रिफर करेंगे इंडिया और अमेरिका की कंपैरिसन बहुत होते रहते हैं तो मैंने सोचा चलो एक परस्पेक्टिव देता हूं तो इसमें मैंने जब पढ़ा तो यह पदा चला कि अमेरिका में लोग बैंक को अपना गोल्ड सिल्वर या इंपोर्टन डॉक्युमेंट देने में से बहुत बैंक को तब ही दो अगर आपको ट्रस्ट है या आपको इतना लगता है कि घर पे अंसेफ है बैंक में सेफ है तब ही ऑप्शन सही है वरना बैंक में लॉकर खुलवा के अगर वैल्यू जादा नहीं है लेकिन पैसे आप दे रहे हो तो वह तो वेस्ट लग रहा है एक फ़ लग सी जगह पर जाके दबा देते हैं और फिर उसका एक मैप बना के कहीं सेव करके रख लेते हैं इससे बचलता है कि वह बैंक को ट्रस्ट नहीं करते लेकिन वह खाली ग्राउंड को ट्रस्ट कर सकते हैं तो उनकी थिंकिंग सही भी हो सकती है गलत भी हो सकती है गोल्डन है अब कभी भी चेक कर सकते हैं content सही है कि नहीं जितने डाले थे उतने हैं कि नहीं अगर कोई भी टानिश हो गया है तो भी आप चेक कर सकते हैं since bank के lockers insured नहीं होते हैं घर पर जो आप रखते हैं golden silver उसका insurance होता है मैं शोर नहीं हूं कि कितने value पर होता है I think 10 लाक या उसके उपर value अगर आपकी gold silver की तो आप insurance करवा सकते हैं and claim वगेरा सारा उसके accounting चलता है बट bank में आपको कोई option नहीं मिलता तो यह advantages काफी लग रहे हैं कि घर में आप बार बार चेक कर सकते हैं गोल्ड सिर्वर थी कंडिशन में है कि नहीं जितना आपने पिछले बार रखा था उतना है भी कि नहीं सेंसी सी टीवी होगा तो अगर कुछ गायब होता भी है आप ट्रैक कर सकते हैं कि किसने करा होगा आपको अगर emergency में बेचना है उसे आप कभी भी निकाल के जाके जू मैंने भी सोचा कि घर पर गोल्ड सिर्वर रखना काफी अच्छा है बस ऐसी जगह पर रखना जहां पर ज़्यादा लोग देखना पाएं कि क्या है इसमें कई लोग अपने स्पीकर्स के अंदर डाल देते हैं पता नहीं हो कैसे करते हैं मुझे किसी ने पूछा था कि मैं क तो इस पर लिखा होगा है एपी बर्देवरुन 75 2018 मतलब 7th of May 2018 from Sonia and Sweetie Masi तो यह मुझे मेरे 21st birthday पर दिया गया था यह 50 gram का silver bar है मेरे family members को बहुत अच्छे से पता है कि मुझे silver कितना पसंद है तो उनने मुझे यह गिफ्ट किया था यह जो material है पर आपको इस वीडियो में दिख रहा होगा तो यह satin velvet type है इससे scratches avoid होते है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा प्लीज लीवा लाइक कॉमेंट करें कि आप कैसे स्टोर करना चाहते है अपने gold silver घर पे या bank का locker अवेल करेंगे हैं अगर आपको कोई भी question यह कोई भी query है comment में लिख दें अगर hello करना चाहते हैं वह भी कर सकते हैं and finally do not forget to subscribe for more thanks for watching